दोस्तों 2020 में कब है महाशिवरात्रि और शिव को ऐसा क्या अर्पित करें जिससे आपका सोया हुआ भाग्य जाग उठे। खासतौर से शिवरात्रि पर ये चीजें शिव को चढ़ाने से व्यक्ति का भाग्य चमक उठता है। शिव होते हैं अति प्रसन्न। दोस्तों, भगवान शिव के भक्तों का सबसे बड़ा त्योहार महाशिवरात्रि 21 फरवरी शुक्रवार को है। इस अवसर पर भगवान शिव को खुश करने की चाहत सभी भक्तों के मन में रहती है और इसके लिए वो हर तरह से प्रयास करते हैं। अगर आप भी महाशिवरात्रि के पावन अवसर पर भगवान शिव को प्रसन्न करके शुभ लाभ का आशीर्वाद पाना चाहते हैं तो शिवरात्रि के अवसर पर इन सात चीजों से करें भगवान शिव की पूजा। शिव होते हैं अति प्रसन्न, मिलता है मुंह मांगा वरदान। तो चलिए जानते हैं। दोस्तों, नंबर वन, गंगा जल। गंगा भगवान विष्णु के चरणों से निकली और भगवान शिव की जटा से धरती पर उतरी है, इसीलिए सभी नदियों में गंगा परम पवित्र है। गंगा जल से भगवान शिव का अभिषेक करने से मानसिक शांति और सुख की प्राप्ति होती है। दोस्तों, नंबर टू, गन्ने का रस। गन्ना जीवन में मिठास और सुख का प्रतीक माना जाता है। शास्त्रों में इसे बहुत ही पवित्र माना गया है। प्रेम के देवता कामदेव का धनुष गन्ने से बना है। देव प्रबोधनी एकादशी के दिन गन्ने का घर बनाकर भगवान विष्णु की देवी तुलसी की पूजा की जाती है। छठ पर्व में भी छठी मैया के लिए गन्ने का घर बनाया जाता है। ऐसी मान्यता है कि गन्ने के रस से शिवलिंग का अभिषेक करने से धन धान्य की प्राप्ति होती है। दोस्तों, नंबर थ्री, तीन पत्तों वाला बेलपत्र। तीन पत्तों वाला बेलपत्र जो कटा फटा नहीं हो, ऐसा भगवान शिव को चढ़ाएं। तीन पत्तों वाला बेलपत्र त्रिदेव ब्रह्मा विष्णु महेश का प्रतीक माना जाता है। महाशिवरात्रि के अवसर पर बेलपत्र अर्पित करने से शिवलोक की प्राप्ति होती है, ऐसा पुराणों में बताया गया है। दोस्तों, नंबर फोर, धतूरे का फूल। धतूरे के फल के समान धतूरे का फूल भी भगवान शिव को प्रिय है। इसका कारण यह है कि यह सफेद होता है और औषधीय कारणों से गुणकारी होता है। मानसिक शांति के लिए धतूरे के पुष्प को शिवलिंग पर अर्पित करें। दोस्तों, नंबर फाइव, चांदी के नाग नागिन के जोड़े। ग्रहों के अशुभ प्रभाव के कारण घर में सुख शांति की कमी और आर्थिक परेशानियों को दूर करने के लिए महाशिवरात्रि के अवसर पर भगवान शिव को नाग नागिन के जोड़े समर्पित करें। इससे काल सर्प और नाग दोष समाप्त होता है। दोस्तों, नंबर सिक्स, धतूरा।
भांग की तरह धतूरा भी एक जड़ी बूटी है। भगवान शिव के सिर पर चढ़े विष के प्रभाव को दूर करने के लिए धतूरे का प्रयोग भी किया गया था, इसीलिए शिवजी को धतूरा भी प्रिय है। महाशिवरात्रि के अवसर पर शिवलिंग पर धतूरा अर्पित करें, इससे शत्रुओं का भय दूर होता है, साथ ही धन संबंधी मामलों में उन्नति होती है। दोस्तों नंबर सेवन, भांग। भगवान शिव ने हलाहल विष का पान किया है। इस विष के उपचार के लिए कई तरह की जड़ी बूटियों का प्रयोग देवताओं ने किया, इनमें भांग भी एक है, इसीलिए भगवान शिव को भांग बेहद प्रिय है। शिवरात्रि के अवसर पर भांग के पत्ते या भांग को पीसकर दूध या जल में घोलकर भगवान शिव का अभिषेक करें तो रोग दोष से मुक्ति मिलती है। दोस्तों जानकारी पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें हर हर महादेव। भोलेनाथ आपकी हर मुराद को पूरा करें। तो दोस्तों धन्यवाद।